सो हे गाइज, आज की इस वीडियो में आप सीखने वाले हैं रासायनिक समीकरण को संतुलित कैसे करें, how to balance chemical equation. चाहे आप इंग्लिश मीडियम के हों चाहे हिंदी मीडियम के हों, दोनों लोग यहाँ पर सीख कर जाने वाले हैं। देखो यहाँ पर हमने चार एग्जाम्पल लिए हुए हैं और भाई साहब आप विश्वास नहीं करोगे, अगर आप इन चार एग्जाम्पलों को सीख लेते हैं ना तो दुनिया की ऐसी कोई भाई साहब शक्ति नहीं है कि आप अदर एग्जाम्पल सॉल्व ना कर पाएँ, ठीक है। तो हमने यहाँ पे चार एग्जाम्पल जो लिए हुए हैं ना बिल्कुल अनोखे हैं और आप एक बार इनको सीख बस लीजिए। देखो यहाँ पर आपको थोड़ा डेमो दे दें। पहला जो आपका एग्जाम्पल है बिल्कुल सरल है, इसमें आपको बेस यानी कि जो इसका न्यू है वो समझाएंगे, ठीक है। और दूसरा एग्जाम्पल देखेंगे, ये थोड़ा सा हाई है। और यहाँ पे देख सकते हैं तीसरा जो सवाल है, यहाँ पे हमने होल ट्वाइस लिया हुआ है। यहाँ पर बच्चे क्या करते हैं, तत्व यानी कि जो आपके एलिमेंट है वो गिन नहीं पाते आप, ठीक है। और यहाँ पे देख सकते हैं दोनों तरफ हमने होल ट्वाइस लिए हैं। तो इस प्रकार के समीकरणों को यानी कि इक्वेशन को कैसे बैलेंस किया जाता है वो आप नहीं कर पाते हैं, ठीक है। तो हमने सोचा आज आपको बिल्कुल नया तरीका और ऐसा किसी ने पढ़ाया ना हो वैसा करते हैं, ठीक है। तो आज की इस वीडियो को देख ही लेते हैं और आपके साथ शेयर करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने पहला एग्जाम्पल लिख लिया है, इसके बाद आपको आगे की सिखाएंगे। लेकिन जो आज तक आपने इससे रिलेटिव सीखा है वो थोड़ी देर के लिए भूल जाइए और जो मैं यहाँ पे बताने वाला हूँ उसके लिए भी केवल आपको 10 मिनट सुनना है। अगर पसंद ना आए ना तो फिर कहना आप, ठीक है। तो यहाँ पर आप क्या करेंगे, थोड़ी देर मेरी भाषा में सीख लीजिए, ठीक है। तो अपन ये क्या कहलाता है वो सीख लीजिए। ये कहलाता है आपका अभिकारक, क्या कहलाता है अभिकारक, और ये कहलाता है आपका उत्पाद, जिसे अपन अंग्रेजी में प्रोडक्ट भी कह सकते हैं, ठीक है। इसमें क्या होता है, अभिकारक के परमाणुओं की संख्या, परमाणुओं की संख्या और उत्पादों की संख्या, ठीक है, उत्पाद के परमाणुओं की संख्या, परमाणुओं की संख्या जब बराबर हो जाती है तो आपका जो समीकरण है यानी कि इक्वेशन है वो बैलेंस हो जाता है। कहने का मतलब है अगर हाइड्रोजन और ऑक्सीजन की संख्या चार है तो यहाँ पर भी हाइड्रोजन और ऑक्सीजन की संख्या चार होनी चाहिए, तभी आपका समीकरण बैलेंस होगा, ठीक है। अब आपने जो सुना है और जो मैंने बोला है उसका मतलब आपको इस समीकरण में अब सिखाएंगे, ठीक है। तो वो आप सीख लीजिए। देखो यहाँ पे हाइड्रोजन कितने हैं, दो हैं। ये लिखने का तरीका अगर आप सीख गए ना तो आपसे सब कुछ बनने लगेगा। यहाँ पे हाइड्रोजन कितने हैं, दो हैं, ठीक है। और यहाँ पे ऑक्सीजन कितने हैं, दो हैं, है ना, दो हैं, ठीक है। इसके बाद आपको एक ऐसी लाइन खींच लेना है। यहाँ पे हाइड्रोजन कितना है, एक है, और एक नहीं है भाई साहब, दो हैं, ध्यान से देखना है। और ऑक्सीजन कितना है, एक है। लेकिन ये एक समूह है यानी कि ग्रुप है। यहाँ पे देख सकते हैं कहीं प्लस नहीं लगा है बीच में, यहाँ पे प्लस लगा है बीच में, तो ये समूह नहीं है, ये अलग-अलग है। अब ये अलग-अलग और साथ में क्या फंडा है वो सीख लीजिए, ठीक है। ये समूह है तो आपको एक ऐसा क्या कर देना है, कोष्टक बना देना है। अगर हम यहाँ पे दो का गुणा करते हैं ना तो हाइड्रोजन में भी गुणा होगा और ऑक्सीजन में भी गुणा होगा। लेकिन अगर हम इसमें दो का गुणा करेंगे ना तो इसमें बस हाइड्रोजन बस में फर्क पड़ेगा, ऑक्सीजन में गुणा नहीं होगा। ये कहलाता है ग्रुप का मतलब, और जो बिना ग्रुप का रहता है ये ऐसे होता है, ठीक है। अगर आप इसको समझ गए हो ना तो बस आगे बढ़ लेते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं हाइड्रोजन की संख्या दो है और यहाँ पे ऑक्सीजन की संख्या दो है, यानी कि यहाँ पर भी हाइड्रोजन की संख्या दो होनी चाहिए और ऑक्सीजन की संख्या दो होनी चाहिए। तो यहाँ देख सकते हैं हाइड्रोजन की संख्या तो सेम है, है ना, लेकिन ऑक्सीजन की संख्या सेम नहीं है। तो इसको बैलेंस करना है आपको, सबसे पहले इस प्रकार से देखा जाता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अपन को ऑक्सीजन बैलेंस करना है, यहाँ पे दो है तो अपन को यहाँ पे भी दो करना है। वो कैसे कर सकते हैं, अगर हम यहाँ पे दो का गुणा कर दें तो यहाँ पर तो दो हो जाएंगे, क्योंकि दो गुणा एक यानी कि दो हो जाएंगे, लेकिन यहाँ पर भी तो गुणा होगा तो हाइड्रोजन कितने हो जाएंगे, चार, दो दूनी चार। और हमेशा यहाँ पे गुणा होता है, प्लस प्लस कुछ नहीं होता है, ठीक है, दो दूनी चार। तो भाई साहब यहाँ पे हाइड्रोजन बिगड़ गए क्योंकि यहाँ पे दो हैं और आपने यहाँ पे चार कर दिए, तो कुछ नहीं है, यहाँ पर अपन दो का गुणा कर देंगे तो आपका यहाँ पे दो दूनी चार। अब आप देख सकते हैं सबरे हाल आपका बैलेंस हो चुका होगा, ठीक है। तो देखो अपन ने कहाँ कहाँ बढ़ाया है इस समीकरण में लिख दो। आपने यहाँ पे बढ़ाया एच में तो आप यहाँ पे दो लिख दीजिए, ठीक है। फिर आपने कहाँ बढ़ाया, यहाँ पे बढ़ाया पूरे समूह में, तो आप यहाँ पे क्या कर दीजिए, यहाँ पे लिख दीजिए कितना, दो। तो आप अब इसे मिटा लीजिए। अब आप देखिए यहाँ पे दो दूनी चार, चार हाइड्रोजन है और ऑक्सीजन कितने हैं, दो हैं। और यहाँ पे देख सकते हैं दो दूनी चार हाइड्रोजन है आपके और ऑक्सीजन कितने हैं, दो, ठीक है। ये आपका दो ऑक्सीजन। तो यहाँ पे देख सकते हैं चार हाइड्रोजन, चार हाइड्रोजन, दो ऑक्सीजन, दो ऑक्सीजन। तो ये आपका जो समीकरण है वो बैलेंस हो चुका है। इस प्रकार से किया जाता है, ठीक है। और जब किसी के आगे संख्या लगाई जाती है तो वो केवल इसी बस में फर्क नहीं पड़ेगा, इसमें भी पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे प्लस नहीं लगा है, यहाँ पे पूरा समूह है। और यहाँ पर केवल इसमें पड़ेगा, इसमें नहीं पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे प्लस है। अगर आप इस बात को जान चुके हो तो अब अपन क्या करते हैं, दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं और आपको सिखा। भाई साहब आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हमने दूसरा एग्जाम्पल लिख लिया है, अब इसको सॉल्व करते हैं, ठीक है। तो आपको क्या करना है, जैसे मैंने कहा था लिखने के लिए वैसे आप एक बार लिख लीजिए। यहाँ पे सोडियम कितना है, दो है, और सल्फर कितना है, एक है, और यहाँ पे ऑक्सीजन कितना है, चार है। लेकिन ये क्या है, एक समूह है, ठीक है। फिर ये आपको क्या लिखा हुआ है, बी ए, यानी कि क्या कितने हैं आपके यहाँ पर, एक है और क्लोरीन आपका कितना है, दो है, लेकिन ये एक समूह है तो अपन ये क्या करेंगे, कोष्टक बना देंगे। फिर आपको क्या करना है, इस प्रकार से एक लाइन खींच लेना है। फिर यहाँ पे देख सकते हैं बी ए कितने हैं, एक है, और आपका सल्फर कितना है, एक है, ऑक्सीजन कितना है, चार है। भाई साहब आपसे गिनता तो बनता होगा ना कि क्या कितना है, ठीक है। अगर वो नहीं बनता तो आप नेक्स्ट वीडियो में बताना यार, यानी कि हम नेक्स्ट वीडियो अलग से बना देंगे, ठीक है। और फिर क्या है आपका, लेकिन ये एक समूह है। फिर क्या है आपका, एन ए एक है और सी एल भी यहाँ पे एक है। अब आपको चेक करना है कौन बैलेंस है और कौन बैलेंस नहीं है। तो यहाँ पे देख सकते हैं आपके सोडियम, आप सबसे पहले देखिए यहाँ पर दो है और यहाँ पर एक है। सबसे पहले इसको बैलेंस करना है तो आप बड़ा चिन्ह बना लीजिए इस प्रकार से। फिर देख सकते हैं सल्फर एक है और यहाँ पर भी सल्फर एक है, इसको अपन को बैलेंस नहीं करना है, ठीक है। तो अपन इसको सही का टिक लगा दो पहचान के लिए। ऑक्सीजन यहाँ पे चार है और यहाँ पर ऑक्सीजन चार है, ये भी आपका बैलेंस है, इसको भी नहीं करना है। आपका बी ए यहाँ पे एक है तो यहाँ पे आपका बी ए एक है, ये भी आपका बैलेंस है। क्लोरीन यहाँ पे दो है और एक क्लोरीन यहाँ पे एक है, तो इसको बैलेंस करना है। अब जिसको बैलेंस करना है वो आप इस प्रकार से क्या कर दीजिए, टिक कर दीजिए, यानी कि आपको सोडियम और क्लोरीन बैलेंस करना है, ठीक है। तो क्या करना है आपको, कैसे करेंगे, देखो यहाँ पे एक है तो अपन इसमें दो का गुणा कर दो तो यहाँ पे दो हो जाएंगे ना, ये हो जाएंगे ना, लेकिन ये एक समूह है, क्या है, अच्छी तरह से अपन कोष्टक बनाए दे रहे हैं, ये एक समूह है और इसमें अपन ने दो का गुणा किया, ठीक है। तो आपके सोडियम तो दो होगा, लेकिन इसमें भी तो गुणा होगा, तो आपके क्लोरीन भी दो हो जाएंगे। कितने हो जाएंगे, क्लोरीन भी दो हो जाएंगे, क्योंकि दो कम दो तो दो आ जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं क्लोरीन अपन को दो चाहिए थे ना, वो ऑटोमेटिक हो गए हैं, है ना। इतना सिंपल ये हमने लिया था कि आपको देखने में कठिन लगे लेकिन सरल है बिल्कुल। तो अपन का पूरा बैलेंस हो चुका है। देखिए एक बार, सोडियम दो, सोडियम दो हो चुके हैं, ठीक है। सल्फर एक, सल्फर एक, ऑक्सीजन चार, ऑक्सीजन चार, बेरियम एक, बेरियम एक, क्लोरीन दो, क्लोरीन दो। लेकिन अपन ने यहाँ पे किया था ना, तो अपन इस वाली में दो यहाँ पे लगा देंगे और यही आपका सॉल्व पूरा हो जाएगा। आप, आप मैच कर लीजिए, पूरा सॉल्व हो चुका होगा, ठीक है। तो अब आप क्या करेंगे, अपन तीसरा एग्जाम्पल लेंगे, फिर आपको वो सिखाएंगे। यहाँ पर हमने तीसरा एग्जाम्पल लिख लिया है और इसको सॉल्व करने से पहले आप ये वाला फंडा समझ लीजिए। यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, कॉपर और होल ट्वाइज का क्या है, एन ओ थ्री का होल ट्वाइज है, ठीक है। यहाँ पर तत्व कैसे गिने जाते हैं, यानी कि एलिमेंट कैसे गिने जाते हैं, यहाँ पर देख सकते हैं नाइट्रोजन एक है, है ना, कुछ नहीं लगा तो एक है, तो इसका गुणा इस वाले दो से होगा तो कितने हो जाएंगे, दो हो जाएंगे। और ऑक्सीजन यहाँ पे कितने हैं, तीन है, तो यहाँ पे गुणा किसका होगा, ये दो का होगा, तो कितने हो जाएंगे, छः है, ठीक है।
इस प्रकार से यहाँ पे गिने जाते हैं। अगर मान लो यहाँ पर हमने दो लगा दिए तो फिर क्या होगा, देखो कॉपर तो आपके सिस्टम है कि यहाँ पे दो हो जाएंगे सीधे सीधे। फिर क्या होगा, यहाँ पर इस दो का गुणा पहले यहाँ पर यानी कि एक में होगा, ठीक है। तो यहाँ पे हो जाएंगे दो नाइट्रोजन, कितने हो जाएंगे, दो नाइट्रोजन हो जाएंगे इससे जब गुणा होगा। फिर आपका दो का गुणा होने के बाद इससे भी गुणा होगा तो कितने हो जाएंगे नाइट्रोजन, चार हो जाएंगे, ठीक है। इसी प्रकार से इस दो का क्या करेंगे, इस दो का इससे ऑक्सीजन में भी तो होगा, तो यहाँ पे ऑक्सीजन पहले से कितने हैं, तीन, और इसमें दो का गुणा होगा ये वाला तो आपका छः हो जाएगा। फिर आपका इस दो से भी गुणा होगा जो यहाँ पे होल ट्वाइज में लगा हुआ है, तो कितने हो जाएंगे, छः दूनी बारह। तो भाई साहब अगर आप इस बात को समझ गए हो ना तो भाई साहब बहुत अच्छी तरह से आप इस समीकरण को सॉल्व कर पाएंगे, ठीक है। तो आप क्या करते हैं, इस समीकरण को सॉल्व करके आपको सिखाते हैं। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं सिल्वर आपकी कितनी है यहाँ पर, एक है तो एक लिख लो। नाइट्रोजन आपका कितना है यहाँ पे, एक है तो एक लिख लो। ऑक्सीजन यहाँ पे भाई साहब तीन है, है ना, लेकिन ये एक समूह है। फिर देख सकते हैं कॉपर, कॉपर एक आपका यहाँ पे एक है, ऐसी एक लाइन खींच दो। फिर आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे आपका कॉपर कितना है, एक है, ठीक है। नाइट्रोजन आपका यहाँ पे कितना है, दो है, क्योंकि दो इसका गुणा होगा। और ऑक्सीजन आपके यहाँ पे कितने हैं, छः हैं, क्योंकि तीन दूनी छः, लेकिन ये एक क्या है, एक समूह है, ठीक है। फिर इसके बाद आप देख सकते हैं ये है आपका एजी, एजी आपका यहाँ पे कितना है, एक। अब आपको देख लेना है कौन बैलेंस है और कौन बैलेंस नहीं है। जो बैलेंस नहीं होगा उसको बैलेंस करेंगे। तो यहाँ देख सकते हैं आपका सिल्वर एक है तो यहाँ पे सिल्वर एक है, इसको बैलेंस नहीं करना है। देख सकते हैं नाइट्रोजन यहाँ पे एक है और यहाँ पे नाइट्रोजन दो है, तो इसको बैलेंस करना है तो बड़ा चिन्ह लगा लीजिए, ठीक है। और यहाँ पे देख सकते हैं ऑक्सीजन तीन है और यहाँ पे छः है, तो इसको तो भाई साहब बैलेंस करना ही करना है। और यहाँ पे देख सकते हैं कॉपर एक है और यहाँ पे भी भाई साहब कॉपर एक है, क्योंकि यहाँ पे कुछ नहीं लगाना आगे, तो ये भी आपका बैलेंस है। तो आपको दो तीज दो चीज़ बैलेंस करना है, नाइट्रोजन और ऑक्सीजन। तो देखो यहाँ पे एक है और यहाँ पे दो है, यानी कि अपन को यहाँ पे दो करना है, ठीक है। अगर हम यहाँ पे दो का गुणा कर दें तो देखो सबसे पहले आपका सिल्वर दो हो जाएंगे। हमने क्या बताया था, समूह है तो सब में फर्क पड़ेगा, सब में गुणा होगा, ठीक है। फिर इस दो का इस एक में होगा तो आपके नाइट्रोजन दो हो जाएंगे। फिर इस दो का इस तीन में होगा तो आपके ऑक्सीजन छः हो जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख भी पा रहे होंगे सिल्वर दो है और यहाँ पे एक है, तो सबसे पहले ये बिगड़ गया, इसको बैलेंस करना पड़ेगा। लेकिन आपके सोडियम यहाँ पे दो है, वो नाइट्रोजन यहाँ पे एक है, नाइट्रोजन यहाँ पे दो है, तो यहाँ पे ये भी अगर मैंने गलत बोल दिया हो तो एक बार और सुन लीजिए। अगर देखो बार बार बोलने से जीभ भी यार लप लपा जाती है, है ना।
यहाँ पे देख सकते हैं सिल्वर आपका दो है और यहाँ पे एक है, तो ये बिगड़ गया, तो इसको सॉल्व करना है। अब देख सकते हैं नाइट्रोजन यहाँ पे दो है तो यहाँ पे भी दो है, तो ये तो आपका बैलेंस हो चुका है, ठीक है। और यहाँ पे देख सकते हैं ऑक्सीजन आपके यहाँ पे छः हो चुके हैं, कहीं कि दो का गुणा किया था ना, तो ऑक्सीजन भी आपके यहाँ पे बैलेंस हो चुके हैं। अब भाई साहब आपके बिगड़ क्या गया है, सिल्वर बिगड़ गया है, क्योंकि यहाँ पे एक है और यहाँ पे दो है। तो हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पर, यहाँ पे अलग से लिख लो दूर से थोड़ा सिल्वर, यहाँ पे एक है ना आपका, यहाँ पे आप दो का गुणा कर दो तो आपके यहाँ पे दो हो जाएंगे, यानी कि आपके यहाँ पे सिल्वर भी अब बैलेंस हो चुके हैं। तो अब अपन ने कहाँ कहाँ बढ़ाया है यहाँ पे अपन लिख लेंगे। यहाँ पे अपन ने सबसे पहले दो बढ़ाया ना, किस में बढ़ाया, ए जी एन ओ में, यानी कि इस वाले में, ठीक है। तो आप दो लिख लीजिए। फिर आपने कहाँ बढ़ाया, फिर आपने बढ़ाया यहाँ पर, यानी कि इस वाले में, तो आप ये लिख लीजिए। अब इसको आप मिटा लीजिए और एक बार आप यहाँ पे चेक भी कर सकते हैं क्या हमने ये सही किया है या गलत किया है। देख सकते हैं यहाँ पे दो ए जी, दो ए जी, यहाँ पे देख सकते हैं दो एन ए, ठीक है, यानी कि दो नाइट्रोजन, दो नाइट्रोजन, ठीक है। फिर देख सकते हैं तीन दूनी छः ऑक्सीजन, सो यहाँ पे तीन दूनी छः ऑक्सीजन, कॉपर एक, कॉपर एक, ठीक है। तो भाई साहब हमने यहाँ पर आपको इतना सिंपल तरीके से सिखा दिया है, अब क्या चाहते हैं मुझसे, ठीक है। तो अब आपको चौथा एग्जाम्पल सिखाते हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हमने चौथा एग्जाम्पल लिख लिया है। अब आपको इसको सॉल्व करके दिखाते हैं और ये मैं आपको बता ही चुका हूँ कैसे क्या गिना जाता है, तो अब इसको बार-बार रिपीट नहीं करेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं आपके हाइड्रोजन यहाँ पे एक है, नाइट्रोजन आपका यहाँ पे एक है, और यहाँ पे ऑक्सीजन आपके कितने हैं, तीन है, ठीक है, लेकिन ये एक समूह है। फिर इसके बाद आप देख सकते हैं कैल्शियम आपका यहाँ पे एक है, ऑक्सीजन आपका यहाँ पे दो है और आपका हाइड्रोजन यहाँ पे दो है, ठीक है। एक ऐसी लाइन खींच लीजिए। फिर यहाँ पे आप देख सकते हैं, लेकिन ये एक सभी समूह है भाई साहब, आपको क्या कर देना है, यहाँ पे प्लस लगाओ ना लगाओ, ठीक है। फिर यहाँ पे देख सकते हैं कैल्शियम आपका यहाँ पे एक है, नाइट्रोजन यहाँ पे आपका एक है, एक नहीं है भाई साहब दो है, और ऑक्सीजन आपका यहाँ पे छः है, है ना, छः है, क्योंकि तीन दूनी छः। फिर आपका यहाँ पे हाइड्रोजन यहाँ पे आपका दो है और ऑक्सीजन आपका यहाँ पे एक है। अब आपको देखना है कौन बैलेंस है और कौन बैलेंस नहीं है। तो यहाँ पे देख सकते हैं हाइड्रोजन यहाँ पे एक और दो तीन हाइड्रोजन है, है ना। तो आपको यहाँ पे भी तीन चाहिए, लेकिन आपके यहाँ पे दो हैं। तो सबसे पहले हाइड्रोजन को बैलेंस करना है। नाइट्रोजन देख सकते हैं यहाँ पे एक है और यहाँ पे दो है, तो इसको भी बैलेंस करना है। ऑक्सीजन यहाँ पे तीन और तीन दो पाँच ऑक्सीजन है यहाँ पर, और यहाँ पर कितने ऑक्सीजन है, यहाँ पे छः और सात है, तो सभी को बैलेंस करना है। अब ये समीकरण हमने जानबूझ के लिया था कि सभी चीज़ बैलेंस करना हो तो आप कैसे कर पाएंगे, ठीक है, वो सीख लीजिए।
तो यहाँ पर अपन क्या करेंगे, सबसे पहले हाइड्रोजन को बैलेंस करेंगे, ठीक है। यहाँ पे क्योंकि दो हाइड्रोजन है और यहाँ पे आपका तीन हाइड्रोजन है, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, सबसे पहले यहाँ पर दो का गुणा कर दो, आप किसका कर दो, दो का गुणा कर दो। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि दो दूनी चार आपके हाइड्रोजन हो जाएंगे और यहाँ पे आपके ऑक्सीजन कितने हो जाएंगे, दो कम दो, दो ऑक्सीजन हो जाएंगे। तो अब आप क्या करेंगे, यहाँ पे तो तीन है, अपन ने वहाँ पे चार कर दिए, तो आप भी यहाँ पे दो का गुणा कर दीजिए। यहाँ पे आपके हाइड्रोजन कितने हो जाएंगे, दो हो जाएंगे, और नाइट्रोजन आपका कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा, और आपका ऑक्सीजन कितना हो जाएगा, आपका तीन दूनी छः हो जाएगा। तो यहाँ देख सकते हैं नाइट्रोजन भी अपना बैलेंस हो चुका, और दो और दो दूनी यानी कि दो हाइड्रोजन ये हैं और दो हाइड्रोजन ये हैं, तो चार हाइड्रोजन ये हैं, तो आपके हाइड्रोजन भी बैलेंस हो चुके हैं, हो चुके हैं ना। आप देख सकते हैं ऑक्सीजन बैलेंस हुआ कि नहीं हुआ, तो यहाँ पे देख सकते हैं छः ऑक्सीजन ये हैं और दो ऑक्सीजन यानी कि आठ ऑक्सीजन। तो यहाँ देख सकते हैं छः ऑक्सीजन ये हैं और दो ऑक्सीजन ये हैं, तो आपके आठ ऑक्सीजन, आठ ऑक्सीजन दोनों तरफ हो चुके हैं। यहाँ देख सकते हैं कैल्शियम एक है और कैल्शियम एक है, तो बैलेंस पूरा समीकरण हो चुका है। अब अपन ने जहाँ बढ़ाया है वहाँ ऊपर लगा दो, इस वाले में बढ़ाया तो, तो यहाँ पे दो लगा दो। फिर आपने कहाँ बढ़ाया केवल, फिर आपने यहाँ बढ़ाया, यानी कि आपको क्या करना है, यहाँ पे दो लिखना है। तो अच्छी तरह से लिख दे रहे हैं plus two H two O, यहाँ पे दो बढ़ाया ना तो यहाँ पे दो लिख दो। तो आप देख लीजिए आपका अब सभी चीज़ बैलेंस हो चुका होगा। इसको मिटा लीजिए। यहाँ देख सकते हैं दो हाइड्रोजन, यहाँ पे दो हाइड्रोजन, तो कितने हाइड्रोजन होगा यहाँ पे, चार हाइड्रोजन। और यहाँ पे देख सकते हैं दो दूनी चार हाइड्रोजन, तो आपके हाइड्रोजन बैलेंस हो चुके हैं। फिर देख सकते हैं यहाँ पे दो नाइट्रोजन, देख सकते हैं ना दो नाइट्रोजन है ना, तो यहाँ पे देख सकते हैं आपके दो नाइट्रोजन है यहाँ पे, ठीक है। तो नाइट्रोजन भी यहाँ पर आपके दो हैं और यहाँ पे भी आपके नाइट्रोजन दो हैं। फिर आप देख सकते हैं यहाँ पर कि ऑक्सीजन है तीन दूनी छः और दो दूनी चार, वो दो दूनी चार क्यों, दो कम दो यानी कि छः दो आठ, तो यहाँ पे ऑक्सीजन आपके आठ, और यहाँ पे देख सकते हैं तीन दूनी छः ऑक्सीजन ये हो गए और दो ये हो गए, तो आपके ऑक्सीजन यहाँ पे आठ, तो ये ऑक्सीजन भी बैलेंस हो चुके हैं। कैल्शियम आपका यहाँ पे एक और यहाँ पे भी कैल्शियम एक, तो कैल्शियम एक, कैल्शियम एक, तो आपके सभी चीज़ बैलेंस हो चुके हैं ना। चेक कर लो करो, काहे कि चेक ना करो ना भाई साहब तो दिक्कत हो जाता है आपके मन के लाने, बोले यार सही करो कि गलत करो, तो एक बार चेक कर लो क्या दिक्कत है। जैसे मैंने कर लिया, मेरे मन में डाउट था इसलिए मैंने कर लिया, ये आपका आंसर आ गया है। तो यार मैं थक गया हूँ बोलते बोलते। अगर वीडियो आपको पसंद आई हो और समझ में आया हो ये तरीका मेरे बताने का, तो चैनल को भाई साहब सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपको इस चैनल में इसी से रिलेटेड वीडियो मिलती रहती हैं। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय।